नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मैं भी ठीक हूँ और अपने gardening के कामों में व्यस्त हूँ। और in dino monsoon का काफ़ी अच्छा समय चल रहा है और ये मौसम बहुत सुंदर होता है हमारे पौधों के लिए। कितनी खूबसूरत समा हो जाती है और कितने सारे हम अपने कटिंग लगा पाते हैं, कई सारे पौधे लगा पाते हैं। तो आज का जो सब्जेक्ट है ये, वो ये है कि हम अपने नर्स गार्डन के लिए nursery जाएं तो कौन-कौन से पौधे in dino layen ताकि हमारा गार्डन फूलों से भरा रहे और हरा भरा दिखे और बहुत ही खूबसूरत हो जाए monsoon के सीज़न में। तो आज इसी की वीडियो मैं लेकर आई हूँ दोस्तों। उम्मीद है कि मेरी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगी और अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि नए वीडियो को नोटिफिकेशन उसी से मिलेगी। और कमेंट में एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। तो आइए वीडियो को शुरू करें इन प्यारे प्यारे फूलों के साथ। Hello friends, welcome back to my channel. Friends, अभी जो हम अपने गार्डन में कोई भी पौधे ऐड करेंगे तो बड़ी आसानी से लग जाते हैं और काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने में आती है। तो ऐसे ही कुछ पौधों के मैं नाम बतलाऊंगी, दिखलाऊंगी कि कैसे कैसे पौधे in dino हम nursery से ला सकते हैं और अपने गार्डन में बखूबी ऐड कर सकते हैं और काफ़ी सारी सुंदर सुंदर फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो इनमें सबसे पहला नाम है ये पीस रेन लिली का, जो देखिए कितनी सुंदर ब्लूमिंग हो रही है। मैंने एक महीने पहले ही इसको लगाया था और देखिए कितनी सुंदर ब्लूमिंग है इसमें। इसके कई सारे कलर होते हैं और हाइब्रिड और देसी दोनों वैरायटी के होते हैं। और दूसरा नाम बहुत ही खूबसूरत पौधा, ये वास्तु के हिसाब से और धर्म के हिसाब से भी बहुत शुभ पौधा है, अपराजिता का। इसके फूल भगवान को चढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं और सभी भगवान को प्रिय होते हैं ये फूल। तो इनको आप ज़रूर ऐड करें और बहुत ही कम केयर में चलने वाला ये पौधा सालों साल आपके यहाँ बना बना रहेगा, जो कि बीज से भी लग जाता है। अगला नाम बहुत ही खूबसूरत चंपा का है। चंपा में कई सारी वैरायटी होती है। ये नाग चंपा का फ्लावर है दोस्तों, ये बहुत ही हार्डी है और एक बार अगर लग जाए तो ये हटने का नाम नहीं लेता, जल्दी ख़राब नहीं होता। और ये है हाइब्रिड वैरायटी चंपा, इसकी खुशबू भी होती है दोस्तों और इसमें कई सारे कलर आते हैं और बस मन को मोह ही लेते हैं और करीब करीब सात आठ महीने बहुत सुंदर फ्लावरिंग करते हैं।
और अगला नाम बहुत ही चिर परिचित ये गुड़हल का है। इसको तो सभी जानते हैं और सब लगाना भी चाहते हैं, क्योंकि इनसे हमें फूलों, फूल काफ़ी मात्रा में मिलते हैं और हमारे पूजा के लिए फूल का पर्पज़ सॉल्व हो जाता है। ये रेड वाला देखिए गुड़हल कितना खूबसूरत है और इसी तरह से कई सारे देसी वैरायटी और हाइब्रिड वैरायटी इसमें पाए जाते हैं। तो इसको भी आप ज़रूर ऐड करें। ये देखिए मिनिएचर वाली वैरायटी है, मिनिएचर में भी आ, आ गई है छोटी छोटी फूलों वाली और ये हाइब्रिड वैरायटी पिंक कलर के और कई सारे कलर में ये मिलते हैं। इंद्रधनुषी रंगों के ये होते हैं और लगभग सभी कलर इसमें मिलते हैं। तो इसको भी ज़रूर ले आए nursery से, इस समय बहुत अच्छा समय है। और अगला नाम बहुत ही हार्डी है वो बोगनवेलिया का है। यूँ तो ये गर्मियों में चलने वाला पौधा है, लेकिन लगभग सार पूरे साल ये फ्लावरिंग करता रहता है, क्या ठंड क्या गर्मी। और आजकल ये छोटी छोटी वैरायटी आने लगी है, हाइब्रिड वैरायटी, पॉट वैरायटी है, उसको तो ऐड करना ना भूलें, बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग होती है। और अगला नाम ये बहुत ही हार्डी कनेर का है। इसमें भी हाइब्रिड और देसी दोनों वैरायटी होती है दोस्तों, और इसको भी ज़रूर ऐड करें। एक बार आप लगा लेंगे तो फिर ये आपके गार्डन से जाने का नाम नहीं लेंगे और बहुत नॉमिनल केयर में ये बहुत सुंदर फ्लावरिंग करते हैं दोस्तों। इसके भी कई सारे कलर होते हैं, वाइट, पिंक, येलो, ऑरेंज, सब तरह के होते हैं। देसी वाले भी इसमें आते हैं जो कि बड़े पौधे उसके हो जाते हैं, लेकिन ये सब हाइब्रिड वाले वैरायटी हैं। ये सिंगल पेटल, डबल पेटल सभी में आते हैं दोस्तों। तो इसको भी nursery से आप ज़रूर ऐड करें ले लाकर अपने गार्डन में। और अगला नाम ये टिकोमा है। टिकोमा में भी कई सारे कलर मिलते हैं। इसकी भी हाइब्रिड वैरायटी और पॉट वैरायटी आजकल आ गई है, जो कि छोटे पौधे में भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करती है। देखिए मेरा ये आठ इंच का गमले में कितनी सुंदर फ्लावरिंग है इसकी। और इसके भी कई सारे कलर है, ऑरेंज, येलो, ऑरेंज और येलो मिक्स, इस टाइप का कई सारा फ्लावर है। और इसकी वाइन वाली वैरायटी भी मिलती है। ये देखिए ऑरेंज वाली, ये बुश टाइप का होता है दोस्तों और काफ़ी हेवी फ्लावरिंग होती है इसमें। स्प्रिंग सीजन से ही इसके फ्लावर शुरू हो जाते हैं और करीब करीब आठ नौ महीने इसमें फ्लावरिंग होती ही रहती है। तो इसको भी nursery से लाना ना भूलें, बहुत ही नॉमिनल केयर में आसानी से चल जाता है ये। और अगला नाम बहुत ही खूबसूरत ये प्राइड ऑफ इंडिया ये सावनी का है। इसको तो सभी लगाना चाहते हैं इसके खूबसूरत फूलों के कारण। और इसके फूल फूल ऐसे लगते हैं जैसे रुई नुमा इसकी पेटल्स होती हैं और कई सारे कलर में ये मिलते हैं। पिंक, वाइट, रेड, पर्पल, चार कलर तो ज़रूर ही मिल जाते हैं। और इसमें भी आजकल कई सारी वैरायटी हाइब्रिड वाली आ गई है जो कि छोटे पौधों में ही काफ़ी सुंदर फ्लावरिंग करती है। और देखिए इसके पत्ते बिल्कुल ब्लैक टाइप के हैं और देखिए फूल कितने सुंदर दिख रहे हैं। और अगला नाम ये बहुत ही चिर परिचित ये मधु मधुमालती का है। इसमें देखिए झुम झुमके के साइज के फ्लावर आते रहते हैं और लटकते रहते हैं और इतनी हेवी फ्लावरिंग इसमें आती है कि पूछिए मत। और, और देखिए इसमें खुशबू भी काफ़ी सुंदर होती है, इसलिए पॉलिनेटर को भी अटैक करते हैं और काफ़ी खूबसूरती से ये चलते हैं। इसमें भी बहुत कम केयर करना पड़ता है। और अगला नाम ये बहुत ही सुंदर रोज़ का है, ये रोज़ वाइन है दोस्तों। और ये रोज़ हमेशा ही खिलता रहता है गुच्छों में। तो इस इस टाइप के जो रोज़ हैं उनको भी आप ऐड करना ना भूलें। और देसी रोज़ है उनको भी ऐड करें इन दिनों, क्योंकि देसी रोज़ हमेशा ही फ्लावरिंग करते रहते हैं दोस्तों। और काफ़ी हार्डी होते हैं और लगाना बहुत ही आसान होता है और काफ़ी समय में ही फ्लावरिंग करने लगते हैं। अगला नाम बहुत ही सुंदर ये अलामांडा के फ्लावर का है। इसको इसको तो मस्ट हैव है लगाना, क्योंकि जैसे ही बरसात आते हैं इनमें काफ़ी सुंदर फ्लावरिंग देखने को मिलती है और बहुत दिनों तक इसमें फ्लावरिंग होती ही रहती है। काफ़ी लंबी लंबी ब्रांचेस हो जाती हैं और देखिए इस तरह से काफ़ी ऊंची ऊंची फ्लावरिंग फ्लावरिंग देखने को मिलती है इसमें। और इसमें भी कई सारे कलर मिल जाते हैं। ये पर्पल वाला है और एक डीप पर्पल भी आता है, बिल्कुल मखमली तरह का, और एक वाइट भी आता है, एक येलो भी आता है। और ये अगला नाम ये अबोली का है। अबोली में दो कलर आते हैं दोस्तों, एक ऑरेंज और एक येलो। ये मेरा ऑरेंज वाला है, ये भी काफ़ी हार्डी प्लांट है और इसको भी nursery से लेना, लाना ना भूलें। इसमें भी काफ़ी कम केयर हो करना पड़ता है और काफ़ी आसानी से ये चल जाता है। और इन दिनों बरसात में काफ़ी भर भर के फूल देते हैं दोस्तों, तो इसको भी ज़रूर लाएं, अपने गार्डन में ऐड करें। अगला नाम बहुत ही सुंदर ये मोगरा का है। इसमें भी कई सारी वैरायटी आती है और पॉट में ही काफ़ी सुंदर फ्लावरिंग करते हैं ये सब। ये देखिए स्टार मोगरा है और एक ये मोतिया जिसको कहते हैं वो है, हंड्रेड पेटल्स भी इसमें आते हैं, तो इसको भी आप ज़रूर ऐड करें। इसके साथ ही स्टार जैस्मीन की वैरायटी को भी ऐड करें और जितने भी खुशबू वाले पौधे हैं उसको भी ऐड करें इन दिनों। ये देखिए मेरे पास दो ही पौधा है, लेकिन इतनी भर भर के फ्लावरिंग करता है कि पूछिए मत। और ये अगला नाम ये पारिजात या हरसिंगार का है, इसको भी ज़रूर ऐड करें। इन दिनों ये nursery में बड़े कम दाम में ही मिल जाते हैं। और देखिए फ्लावर इसके इतने खूबसूरत लगते हैं और सितंबर अक्टूबर से इसमें काफ़ी सुंदर फ्लावरिंग देखने को मिलती है और करीब करीब नवंबर दिसंबर तक इसमें फ्लावरिंग होती ही रहती है, तो इसको भी ज़रूर ऐड करें। और अगला नाम मधुकामिनी का है। इसकी खुशबू से तो दूर दूर तक इसकी खुशबू फैलती है और पूरा गार्डन खुशबू खुशबूदार हो जाता है। ये कामिनी मधुकामिनी का पौधा, और जब भी इसमें फ्लावरिंग होती है तो हज़ारों में फ्लावरिंग होती है। देखिए कितनी सारी कलियां बनी हुई हैं, एक साथ ही पौधा फूलों से भर जाता है, तो इसको भी ज़रूर ऐड करें। और अगला नाम ये जेट्रोफा का है। इसमें रेड रेड कलर के गुच्छों में फ्लावर आते हैं दोस्तों। और इसके जो पत्तियों का स्ट्रक्चर है उसके कारण भी ये पौधा बहुत ही खूबसूरत दिखता है और काफ़ी हार्डी होता है। तो इसको भी आप ज़रूर ऐड करें अपने गार्डन में, बहुत ही खूबसूरती ऐड करें। और आप कुछ वाइन वाले पौधे जो कि आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। ये अलामांडा वाइन है, इसमें येलो कलर का फूल आता है दोस्तों और काफ़ी ब्राइट कलर होता है, तो पोलिनेटर को काफ़ी अट्रैक्ट करता है ये। अगला नाम कृष्ण कमल का है, इसको भी आप ज़रूर ऐड करें अपने देश अपने गार्डन में। इसमें भी दो तीन कलर आते हैं दोस्तों, एक तो पर्पल वाला, एक रेड होता है इसका, एक वाइट होता है। और ये देखिए अब इसमें कलियां बनने लगी हैं, अब इसमें काफ़ी सुंदर फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। तो वाइन वाले में ये सब पौधे ज़रूर लाएं और अपने गार्डन में ऐड करें, काफ़ी खूबसूरती ऐड करेगा। और ये है ट्रम्पेट वाइन, इसमें ऑरेंज कलर के फूल आते हैं और गुच्छों में आते हैं, तो इसको भी आप ज़रूर ऐड करें अपने गार्डन में, काफ़ी खूबसूरती ऐड करेगा और काफ़ी हार्डी होते हैं ये वाइन वाले प्लांट भी, काफ़ी कम केयर में चल जाते हैं। और अगला नाम ये इक्सोरा प्लांट का है। देखिए गर्मियों में कैसे झुलस गए हैं मेरे पौधे और अब धीरे धीरे रिवाइव हो रहे हैं। और इक्सोरा को भी आप ज़रूर ऐड करें, ये भी का, इस काफ़ी हार्डी प्लांट है और काफ़ी सुंदर इसके फूल होते हैं, गुच्छों में इसके फूल आते हैं। और ये देखिए मिनी मिनिएचर वाला मेरा इक्सोरा वाइट कलर का। और अगला नाम ये लैंटाना का है। ये लैंटाना बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और देखिए कितनी सुंदर सुंदर इसमें कलर आते हैं। आजकल इसकी पॉट वैरायटी आने लगी है और छोटे छोटे गमले में ही, मेरा छः इंच के गमले में लगा हुआ ये पौधा देखिए कितनी सुंदर फ्लावरिंग कर रहा है और कितने सारे बर्ड बने हैं। इसमें भी कई सारे कलर आ जाते हैं दोस्तों, red, deep pink, yellow, purple, सभी कलर के आ जाते हैं। ये है जीनिया का पौधा, इसको तो इन दिनों ऐड करना बहुत ज़रूरी ज़रूरी ही हो जाता है क्योंकि इसके खूबसूरत फूल किसी को बरबस ही आकर्षित कर लेते हैं। ये मेरा छोटे छोटे प्लांट मैंने इसके लगाए हैं जो कि मेरे गार्डन में खुद से ही उगाए हैं। अब देखिए कितनी सुंदर फ्लावरिंग पे आ गया है दोस्तों। इसकी बड़ी बड़ी वैरायटी भी आती है, ये मिनिएचर वैरायटी है जीनिया के। इसमें भी कई सारे सुंदर सुंदर कलर होते हैं और छोटे छोटे फूल बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। तो जीनिया को भी आप ज़रूर ऐड करें इन दिनों। अगला नाम सदाबहार का है और इन दिनों देसी सदाबहार को ऐड करें अपने गार्डन में दोस्तों, क्योंकि हाइब्रिड वाले बरसात के पानी से ख़राब हो जाते हैं। कभी भी इसको ऐड न ना करें अभी हाइब्रिड वाले बिनका को, आप देसी वाले बिनका ऐड कर सकते हैं, ये काफ़ी हार्डी होते हैं और एक बार जब गार्डन में आ जाएं तो जाने का नाम नहीं लेते हैं। और ये अगला नाम ये मांडेविला का है, ये खूबसूरत फूलों के लिए ही जाना जाता है और इसमें तीन शेड होते हैं दोस्तों, एक वाइट, एक पिंक और एक रेड। तो इसको भी आपने गार्डन में ऐड करें। थोड़ा मुश्किल है इसको चलना चलाना, इसको थोड़ा सा इसको केयर मांगता है, इसमें ज़्यादा पानी नहीं चाहिए और ज़्यादा धूप भी नहीं चाहिए, लेकिन फ्लावरिंग इतनी खूबसूरत करता है कि पूछिए मत। यह है टिकोमा वाइन, ये देखिए इसमें भी गुच्छों में फ्लावर आते हैं और ऐसे इनकी ब्रांचेस निकलती हैं। पहली बार ये मेरे गार्डन में खिल रहा है, ये साल भर से लगा हुआ है दोस्तों। इसके भी फ्लावर बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। और अगला नाम बल्ब वाले पौधे का है जो कि रजनीगंधा है।
तो इसको भी आप ज़रूर ऐड करें, ये अपनी खुशबू के लिए विश्वविख्यात है। इसमें आजकल दो कलर आ जाते हैं, पिंक और वाइट, लेकिन ये मेरा पिंक डबल वेराइटी का है और इसको मैं इस बार मल्टीप्लाई करके कई सारे डिवाइड करके कई सारे प्लांटर में इसको लगाया है। अभी इसमें नहीं निकल रही हैं ब्रांचेज, तो निकलेंगी तो फिर इसके फ्लावर्स भी आपको दिखाऊंगी। और अगला नाम ये मॉर्निंग ग्लोरी का है, इसकी भी लताएं जाती हैं दोस्तों और इसमें काफ़ी खूबसूरत ब्राइट कलर के फूल आते हैं। सुबह सुबह ही ये फूल खिल जाते हैं, इसलिए इसका नाम मॉर्निंग ग्लोरी है। और नौ बजते बजते ये खत मुरझा जाते हैं। और ये बहुत ही कम केयर में होने वाला, उगने वाला पौधा है और काफ़ी सुंदर हेवी फ्लावरिंग करता है। अगला नाम ये क्लीमेटिस वाइन का है। इसका देखिए वाइट वाइट कलर का फूल आत, आता है और काफ़ी मात्रा में इसके में फूल आते हैं और काफ़ी इसमें खूब खुशबू होती है। पूरा गार्डन बिल्कुल खुशबू से भर जाता है। तो इसको भी ज़रूर ऐड करें, ये भी काफ़ी हार्डी प्लांट है। अगला नाम ये थनबर्गिया का है और एक बार इसको ऐड कर लें तो इतनी सुंदर सुंदर ये फ्लावरिंग करता है। ये देखिए तो बहुत ही सुंदर इसके फूल होते हैं और कलर देखिए कितना प्यारा है। तो इसको भी ज़रूर ऐड करें और एक बार आप लगा लेंगे तो हमेशा के लिए आपके यहाँ ये पौधा बना रहेगा। और कई सारे कटिंग से भी ये लग जाता है, तो इसको भी आप ज़रूर ऐड करें। जितने भी मैंने प्लांट्स बनाए हैं सभी इन दिनों कटिंग से लग जाते हैं। अगर आपके आपको कटिंग मिल जाती है तो कटिंग भी आप लगा सकते हैं। और बरसात का मौसम होता ही है कटिंग लगाने के लिए और बड़े आराम से किसी भी पौधे की कटिंग चल जाती है दोस्तों। तो और ये अगला नाम इस मैक्सिकन पिटूनिया का है। ये तो एक बार अगर गार्डन में आप ऐड कर लीजिए तो जाने का नाम ही नहीं लेंगे। अगर आपके दोस्तों में किसी के पास अगर ये पौधा है तो छोटा सा पौधा एक अगर आप ले आएँ तो बड़े आराम से आपके घर में चलता रहेगा। और सीजनल फूल की बात करें तो सबसे पहला नाम ये बालसम का है। ये देखिए कितना खूबसूरत पौधों के लिए जाना जाता है। तो इसके सीडलिंग अभी nursery में मिल रहे होंगे तो इसको भी आप ज़रूर लाएँ। और अगला नाम है
ये है गोम्फरना का फ्लावर और इसको भी इस इन दिनों सीडलिंग से लगाया जा सकता है और बहुत सुंदर फ्लावरिंग पा सकते हैं। और अगला नाम ये गलाडिया है। ये सब सीजनल प्लांट है दोस्तों, इनको भी आप ज़रूर ऐड करें। ये गलाडिया भी बहुत सुंदर फूलों के लिए जाना जाता है। और अगला नाम ये देखिए कॉक्सकॉम्ब या जटामासी या इसका जो नाम है, जो भी नाम है, इसको भी आप ज़रूर ऐड करें। और एक बार इसको ऐड कर लेंगे तो हमेशा के लिए आपके गार्डन में खुद से ही उगते रहते हैं और काफ़ी हार्डी होते हैं। और अगला नाम ये बहुत ही खूबसूरत एडेनियम का है। इसको अगर आप गर्मियों में ऐड नहीं कर पाए हैं तो इन दिनों आप बड़े आराम से ऐड कर सकते हैं। ये अपने खूबसूरत फूलों के लिए जाना जाता है और कब बहुत सुंदर सुंदर फ्लावरिंग और बहुत सुंदर सुंदर कलर इसमें आते हैं और इसमें बहुत ही कम मेंटेनेंस में चलने वाला पौधा बहुत ही सुंदर दिखता है। तो ये थे कुछ फूलों के नाम जो आपको इन दिनों nursery से लाने चाहिए। मिलती हूँ एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए happy gardening. Okay, bye bye my friends, take care.